BABA KA AASHIRWAD SPM channel पर आपका स्वागत है। बहुत सारी आकृतियाँ हमारे पास आती रहती हैं और इन आकृतियों में नाग की आकृति हमारे पास बहुत आती है, चंद्र की आकृति हमारे पास बहुत आती है। बहुत सारी आकृतियाँ कुछ ना कुछ एक सिंबल होती हैं और आप सभी को पता है कि नाग शक्ति बहुत सारे देवी देवताओं के साथ चलती है, विष्णु भगवान के साथ, भगवान शिव जी के साथ। और हर मनुष्य के शरीर में कहा जाता है कि नाग शक्ति विराजमान होती है, नाग कुंडलिनी के प्रतीक के रूप में होती है। इसमें कहा जाता है कि जो मूलाधार, जो सबसे पहला चक्कर होता है, वहाँ पर नाग साढ़े तीन चक्कर वलय लगाकर, वलय का मतलब होता है घेरा लगाकर, कुंडलिनी मारकर कह सकते हैं इसको, वह अपनी पूंछ को मुंह से दबाकर रखती है और यह कुंडलिनी शक्ति उन वलयों से गुजरती है जब वह सीधा ऊपर उठकर मेरुदंड से होकर मस्तिष्क तक पहुंच जाती है। इसके साथ कुंडलिनी शक्ति जागृत हो जाती है। इसमें बहुत सारा प्रभाव देखते हैं। हमारी नाड़ी तंत्र एक फन फैलाकर उठे हुए नाग की तरह दिखता है और उसी की तरह काम करता है। वैज्ञानिक तौर पर नाड़ियों में संवेदना भी नाग की तरह लहरदार ढंग से ट्रैवल करती है। इसलिए मैंने बहुत बार देखा है कि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि जब हम पूजा करते हैं, ध्यान लगाते हैं, हमारी रीढ़ की हड्डी में कुछ चलता है, या कईयों को ठंडी हवा महसूस होती है, कईयों को गर्म हवा महसूस होती है, या कुछ लोग कहते हैं कि हमारी पीठ पर कुछ चल रहा है। ये सबके एक्सपीरियंस अलग-अलग हैं, ज़रूरी नहीं है कि ये सबको हो, पर 90% सबको ये एक्सपीरियंस मैंने देखे हैं। वज्र उस नाग की पूंछ है, उसे आधा वलय भी कह सकते हैं। अंडकोश वाला क्षेत्र पहला वलय कुंडल है। इसके बाहर दूसरा घेरा मांस व तंतुओं का है, तीसरा घेरा हड्डी का है जो मेरुदंड से जुड़ा होता है। जैसे ऊपर उठे हुए नाग की पीठ के नीचे हिस्से में अंदर की दिशा में एक बैंड, एक मोड़ होता है, वैसे ही हमारे पीठ के नीचे के हिस्से नाभि के बिल्कुल अपोजिट में होता है। उसके बाहर दोनों बाहर के उभार होते हैं, फिर दोनों का सिर का मोड़ होता है जो लगभग एक समान होता है। नाग के कई सिर इसलिए दिखाए गए हैं क्योंकि हमारे सिर मेरु।
दंड से कहीं गुना जोड़ा व मोटा होता है, जिससे उसकी तुलना की जाती है। अगर आपके दीपक पर भी नाग की आकृति बनती है तो उसमें जो मैं आपको इस वीडियो में समझाने की कोशिश कर रही हूँ, तो कुछ चक्कर आपके भी एक्टिव होंगे, क्योंकि बिना चक्कर के एक्टिव हुए कभी कुंडली शक्ति जागृत नहीं हो सकती है। इन दोनों का सीधा संबंध होता है, इस बात को सदैव याद रखें। इसलिए यह वीडियो समझने में थोड़ा सा समय लग सकता है, और क्योंकि खुद के जब तक आप एक्सपीरियंस नहीं होते हैं उस बात को समझना आसान भी नहीं होता है। फिर भी आपके साथ कभी ये भाव ज़रूर हों, और इसलिए मैं इस वीडियो को समझाने की आपको कोशिश कर रही हूँ। रीढ़ की हड्डी के अंदर नाड़ी को भी हम नाक की तरह अनुभव करते हैं। दोनों में समानता मिलती है। नाड़ियाँ भी नाक की तरह या रस्सी की तरह होती हैं। वज्र की नाड़ी का नाक को पूछ समझो और बाह्य आदि चक्कर भी है। स्वाधीन स्थान चक्कर जहाँ कुंडलिनी का ध्यान होता है, नाक का पहला चक्कर कुंडल घेरा है। आसपास क्षेत्र की नाड़ियाँ भी वहाँ से जुड़ती हैं। वहीं नाक का पहला घेरा, दूसरा घेरा उसे कह सकते हैं जहाँ नाड़ी के स्क्रब प्लेक्सस नाड़ियों के जाल से जुड़ता है। तीसरा घेरा उसे कह सकते हैं जहाँ पर हमारी स्पाइन कोड से मिलती है, जहाँ स्क्रेपल प्लेक्सस स्पाइन कोड से मिलती है, वहाँ पर वह नाग स्पाइन कोड के ऊपर खड़ा हो जाता है, जो मोटा भी हो जाता है। पीठ के लंबर क्षेत्र में से पेट की तरह गड्ढे वाला एक मोड़ आता है। अगला मोड़ ऊपर आता है सिर के नज़दीक, सिर के अंदर का नाड़ी पुंज उस सांप के अनेक फन है जो हमारे नाग शरीर से जोड़ देता है। इसका सीधा संबंध, इसका अर्थ यही है कि जो हमारी रीढ़ की हड्डी है वहाँ पर हमें अगर हमारे साथ चक्कर हैं उन पर धीरे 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 हमें प्रभाव महसूस होता है और उस प्रभाव को हम समझते हैं। हमारे शरीर के अंदर कुंडलिनी चक्र भगवान शेषनाग के शरीर के मुख्य बिंदु या वासुकी जी के मुख्य बिंदुओं को माना जाता है। इसलिए नाग शक्ति बहुत ही हमारे लिए धार्मिक दृष्टि से पूजनीय है। इसलिए आप देखते हैं कि जैनों, जैन मुनि भी पूजते हैं, विष्णु भगवान में के साथ भी और शिव जी के साथ भी पूजा होती है। और आसान शब्दों में अगर आपको समझाया जाए तो कुंडलिनी शक्ति एक तरह से नाग शक्ति की तरह मिलती जुलती है।
सांप की तरह यह सर्राहट करती है। मतलब आपके जो रीढ़ की हड्डी है उसमें आपको कुछ चलता हुआ महसूस होगा। इसलिए नाग का पूजन बहुत ही धर्मों में किया जाता है। लगभग सभी धर्मों में नाग को पवित्र व पूज्य माना जाता है। नारायण नाग पर शयन करते हैं और शिव जी तो गले में ही धारण करते हैं। नाग कुंडलिनी नहीं है। मैंने कुंडली को नाग के रूप में सुन रखा था, पर ये इसको हम नाग नहीं कह सकते हैं। यह नाग की शक्ति की तरह कार्य करती है। जैसे भगवान विष्णु नाग पर नाग नहीं है वो, पर नाग पर विराजमान है। इसको भी कहते हैं कि एक नाग की तरह शक्ति है। कुंडलिनी शक्ति नाग शक्ति मानते हैं, क्योंकि हम हर चीज़ को आपस में जोड़कर देखते हैं। जैसे कहा जाता है कि शेषनाग के सर पर पृथ्वी विराजमान है। और इसी तरीके से हमारे हर तरह के जो शरीर के प्रभाव हैं वो कहीं ना कहीं से जुड़े होते हैं।
भगवान शिव द्वारा सोम अर्थात चंद्रमा के श्राप का निवारण करने के लिए यहाँ चंद्रमा ने शिवलिंग की स्थापना की थी।
ज़रूरी नहीं है कुंडली जागरण में नाग के ध्यान से ही आपको ये शक्तियाँ प्राप्त हों।
इसी कारण इस ज्योतिर्लिंग का नाम सोमनाथ प्रचलित हुआ था।
ये शक्तियाँ आपको किसी भी देवी देवता की साधना से प्राप्त हो सकते हैं।
और भगवान शिव त्रिशूल को भी धारण करते हैं और कहा जाता है इसकी शक्ति को हर कोई धारण नहीं कर सकता है।
आप कोई भी अगर बहुत ज़्यादा कोई भी योगासन और जैसे म्यूजिक थेरेपी हो गई, बहुत सारी देखो कुंडलिनी शक्ति को जागृत करने के बहुत तरीके हैं, जो हिमालय पर, हरिद्वार में और बहुत सारे अगर आप देखोगे तरीकों के द्वारा सिखाया जाता है।
अब हम बात करेंगे नाग देवता वासुकी की। इनका शिव के साथ बहुत ही अटूट रिश्ता कहा गया है और सभी जानते हैं कि वासुकी, शेषनाग, तक्षक ये सभी राजा रहे हैं नागलोक के।
हमारे धर्म में इसको कुछ अलग रूप से बताया जाता है और अलग-अलग क्षेत्रों में इसको अलग-अलग रूप से डिफाइन करते हैं।
और अभी जब शेषनाग जी सबसे पहले राजा रहे थे और उन्होंने विष्णु भगवान की तपस्या की और उन्होंने उनके शरण में रहना पसंद किया और उसके बाद वासुकी जी राजा बने, वो फिर शिव जी के पास चले गए।
तो इसलिए हर कोई ये कहता है कि इसके बारे में लोगों के अलग-अलग धारणाएं हैं। इसके बारे में अगर आप बहुत सारे लेख भी पढ़ेंगे तो सबके धारणाएं अलग-अलग होती हैं, पर फिर भी जो हमें अनुभव ज़्यादा महसूस होते हैं।
उसके बाद उनके ही भाई तक्षक जो अभी तक नाग देवता हैं या नागलोक के राजा माने जाते हैं।
तो अगर कोई शिव की पूजा करता है तो मैंने अपने अभी जितने भी भक्ति के एक्सपीरियंस किए हैं तो मैंने उनके पास शिव के दूत भी देखे हैं, जो नाग शक्ति के रूप में हमने उनके साथ देखे हैं।
तो वासुकी का बहुत ही जगह पर आप पढ़ सकते हैं। शिव को नागवंशियों से घनिष्ठ लगाव था। नागकुल के सभी लोग शिव को ही अपना सब कुछ मानते हैं, हिमालय में रहते हैं।
और मैंने नाग शक्ति की पेशी भी देखी है बहुत सारी, और जिसकी आप ये वीडियो देख, इनके पास भी स्वयं शक्ति है जो इनको दर्शन भी देती है।
कश्मीर का अनंत नाग इन नागवंशियों का गढ़ था। नागकुल के सभी लोग शैव धर्म का पालन करते थे।
तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जैसे बहुत सारे लोग कहते हैं ना हमारे पास हनुमान दूत है, ऐसे ही शिव के भी दूत हैं और उनका ही जो पेशी है वो देखो मैंने अलग रूप में ही की।
भगवान शिव के नागेश्वर ज्योतिर्लिंग नाम से स्पष्ट है कि नागों के ईश्वर होने के कारण शिव का नाग या सर्प से अटूट संबंध है। भारत में नाग पंचमी पर नागों की पूजा की परंपरा है और सभी को पता है कि जो नाग पंचमी आती है
इसलिए मैं कहती हूँ कि पेशी के बहुत सारे रूप होते हैं और बहुत सारी शक्ति का इनका अलग-अलग प्रभाव भी अलग रहता है।
क्योंकि नाग शक्ति को नाग देवी के रूप के साथ जोड़ते हैं, जो बहुत ज़्यादा अगर आप उत्तराखंड साइड देखो तो वहाँ पर बहुत पूजा होती है।
उस पर राजा तक्षक की पूजा होती है। उज्जैन में ये मंदिर है जो साल में एक ही दिन खोला जाता है और राजा तक्षक के ऊपर स्वयं शिव और पार्वती जी विराजमान हैं और गणेश जी उनकी गोदी में है।
हरिद्वार में मनसा देवी है, जो नाग देवी है। तो बहुत चीज़ों में नाग देवी की साधना करने से कहते हैं आपको बहुत ही स्पष्ट भविष्य दिखता है।
शेष नाग जैसे सैया लगाकर रहते हैं, ऐसे ही तक्षक ने सैया लगा रखी है, उस पर शिव और पार्वती और गणेश जी विराजमान हैं।
आप गड़े हुए खजानों को भी प्राप्त कर सकते हैं। ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जो मैंने जीवन काल में उनके बारे में देखती जा रही हूँ और बाबा की कृपा रही तो शायद आगे भी देखते रहेंगे।
इस विषय पर पहले हमारे चैनल पर वीडियो है, जिनको काल सर्प योग रहता है उनके लिए कि वो कैसे उस चीज़ से बच सकते हैं।
और इस विषय पर बहुत सारे लोगों के अलग अलग विचार भी हैं, पर मैं तो दो जो देख रही हूँ उस चीज़ों को ही आपके साथ एक्सप्लेन कर पाती हूँ कि नाग की शक्तियाँ बनना, ऐसी आकृतियाँ बनना कहीं ना कहीं आप बहुत ज़्यादा ओम नमः शिवाय का जाप कर रही हैं, शिव के मंत्रों का जाप कर रहे हैं, तो शिव का दूत आपको प्राप्त होता जा रहा है।
बहुत पुरानी वीडियो आप ज़रूर देखना। और कहा जाता है कि शिव और नाग का संबंध बहुत ही प्रिय है, वो उनको अपने गले में धारण करते हैं और हर मनुष्य का नाग शक्ति से संबंध होता है, क्योंकि कुंडलिनी शक्ति को नाग शक्ति या नाग देवी कहा जाता है।
इसके लिए कैसे कैसे कार्य करना चाहिए ये अलग तरीके से सिखाया जाता है, क्योंकि हनुमान जी की साधना अलग होती है, शिव जी की साधना अलग होती है।
अलग अलग स्थानों पर देखो अलग अलग नाम होते हैं, इसलिए इस चीज़ में आप थोड़ा सा अपवाद को विराम देना। नागों के प्रारंभ में पांच कुल रहे थे।
इन साधनाओं में बहुत ही रूप अलग अलग होते हैं। बोलो जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।
शेषनाग जिनको अनंत कहा जाता है।